Next question. Uh, question says light appears to travel in straight line since uh, पहला ऑप्शन है it is not absorbed by the atmosphere, दूसरा it is reflected by the atmosphere, तीसरा its wavelength is very small, चौथा its velocity is very large. इसका राइट आंसर होएगा ऑप्शन नंबर सी। आपका क्योंकि लाइट की वेवलेंथ बहुत छोटी है इसलिए वो हमें इट अपेयर्स कि वो स्ट्रेट लाइन में चल रही है। नाउ इसको थोड़ा सा यहाँ पे समझते हैं बेसिक्स थोड़े से। आ, हम ये कहते हैं कि लाइट हमेशा बचपन में आपने पढ़ा है नाइन टेन तक कि light always travels in straight line. ये बात ट्रू है, लेकिन ये बात सिर्फ और सिर्फ तब तक ट्रू है जब लाइट जिस मीडियम से या जिस होल या स्लिट से गुजर रही है उसके डायमेंशन आपके कंपेरेबल हैं, कंपेरेबल उसके डायमेंशन बहुत छोटे हैं as compare to the slit और होल जिसके थ्रू वो गुजर रही है। जैसे ही वो कंपेरेबल होंगे लाइट आपकी बेंड हो जाती है और उस टाइम पे लाइट आपका वेव नेचर शो करती है। और अगर हमें normally day to day life में अगर हम लाइट को ऑब्जर्व करें, इट अपेयर्स कि वो स्ट्रेट लाइन में चल रही है, तो उसका रीज़न ये है कि उसकी वेवलेंथ बहुत छोटी है। सो बेस्ड ऑन दिस हम कह सकते हैं कि option number C would be the right answer for this particular problem.